बच्चों आज हम exercise 6.2 lines and angles class 9 का question number 4 करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो इस क्वेश्चन में क्या क्या गिवन है देख, देखते हैं। पी क्यू एस टी से पैरेलल है, ठीक है, और एंगल पी क्यू आर 110 डिग्री है और एंगल आर एस टी 130 डिग्री है। तो हमें ये एंगल निकालना है जिसका नाम है क्यू आर एस, ये हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो इसको फाइंड आउट करने के लिए आपको इससे पहले एक चीज और आनी चाहिए कि अगर आपको पता है कि दो लाइन है और एक ट्रांसवर्सल है, अगर एक ट्रांसवर्सल है तो ये जो अंदर की जो angles है, ये जो अंदर के जो एंगल है, इन दोनों का सम कितना होना चाहिए। एंगल मान लो 1 है, ये 2 है, क्योंकि ये सेम साइड में है, angles on the same side of a transversal is equals to 180 degree. बच्चों इन दोनों का सम, एंगल 1 और एंगल 2 का सम 180 डिग्री के बराबर होना चाहिए। कब? जब ये दो लाइन आपस में पैरेलल होंगी और एक ट्रांसवर्सल उन्हें काट के जाएगा, ऐसे काट दिया उसको, तो ये जो दो एंगल है, अंदर की जो एंगल है, इंटीरियर एंगल जो है, इन दोनों का सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा। सिमिलरली अगर मैं यहाँ बोलूँ ये एंगल 3 है, ये एंगल 4 है, तो इनका भी सम, एंगल 3 और एंगल 4 का भी सम कितना होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए, ठीक है। इसी वजह से अब हम क्या करेंगे, इसी फिगर में जो आपको गिवन है उसमें हम क्या करेंगे, एक लाइन बनाएंगे। ऐसे हमने एक लाइन बना दी खुद से, ठीक है। तो अब आप देख सकते हो ये लाइन और ये ए बी लाइन, ये जो पी क्यू लाइन है वो पैरेलल है ए बी के। पी क्यू किससे पैरेलल है, ए बी के। अभी अभी मैंने समझाया था, अगर दो लाइन आपस में पैरेलल है और एक ट्रांसवर्सल अगर काटता है तो अंदर के दोनों साइड जो दोनों एंगल का सम 180 डिग्री होगा। सिमिलरली आप यहाँ पे देखो, अगर पी क्यू ए बी के साथ पैरेलल है और क्यू आर देखो ट्रांसवर्सल का काम कर रहा है, तो यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल का सम 180 डिग्री होना चाहिए। तो हम यहाँ पे ये लिखेंगे angle P Q R plus A R Q, angle A R Q equals to 180 degree, ठीक है। तो पी क्यू आर की वैल्यू आपको पता है 110, इससे ए आर क्यू निकल जाएगा, यानी कि ये वाला एंगल मिल जाएगा आपको, वो कितना आ जाएगा 70 डिग्री, है ना। 180 माइनस 110 कितना होता है, 70 डिग्री होता है।
ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे आप फिर से देख सकते हो कि अगर दो लाइन आपस में पैरेलल है, अगर एक ट्रांसवर्सल है, उन दोनों का सम कितना होगा? एंगल 3 और एंगल 4 का सम कितना होगा? 180 डिग्री। सिमिलरली यहाँ पे भी ये जो एस टी है, एस टी पैरेलल है ए बी के, S T is parallel to A B. Similarly ये जो एंगल बी आर एस है ये भी निकल जाएगा आपका। कैसे? आप इन दोनों एंगल को सम कर दो, आप लिखोगे angle R S T, R S T यानी ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल, इसका नाम क्या है? B R S, angle B R S equals to 180 degree. R S T पता है हमें 130 डिग्री है और बी आर एस निकल जाएगा, तो बी आर एस कितना आ गया? 180 माइनस 130 डिग्री यानी 50 डिग्री। एंगल बी आर एस कितना आ गया? 50 डिग्री। ये आ गया 50 डिग्री, ये आ गया 70 डिग्री। अब बस हमें ये निकालना है। तो यार ये तो एक लाइन है ना, लाइन कितने डिग्री का होता है? एक लाइन 180 डिग्री का होता है। अगर ये वाला एंगल है 70, ये वाला एंगल है 50, तो बस ये निकालना है हमें। तो आपको कुछ नहीं करना, क्योंकि ये लाइन है तो आप कुछ नहीं करोगे, आप बस ये लिखोगे A R B is a line and A R B is a line. तो आप यहाँ पे सारे एंगल लिख दो, 70, 50 और क्यू आर एस, ये सारे एंगल लिख दो। Angle A R Q plus angle Q R S plus angle B R S equals to 180 degree. ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल, तीनों एंगल का सम कितने डिग्री है? 180 डिग्री है। तो ए आर क्यू कितना है? 70 डिग्री। क्यू आर एस नहीं पता, क्यू आर एस ही रहेगा। बी आर एस कितना होगा? 50। बी आर एस कितना होगा? 50। 70 प्लस 50 कितना होता है? 120 plus angle Q R S equals to 180 degree. तो एंगल क्यू आर एस कितना हो जाएगा? 180 माइनस 120 यानी कि 60 डिग्री। एंगल क्यू आर एस कितना हो गया? 60 डिग्री। 180 माइनस 120 यानी कि 60 डिग्री।